हेलो एंड welcome. जैसा कि आपको पता होगा कि यूएसए के प्रेसिडेंशियल election लगभग कंक्लूड हो चुके हैं और जो है Joe Biden जो है वो नेक्स्ट प्रेसिडेंट होने वाले हैं यूएसए के और उनकी रनिंग मेट यानी कि वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस होने वाली हैं, जो इंडियन ओरिजिन से आती हैं। तो आज हम देखने वाले हैं कि US Presidential system और Indian Presidential system में क्या डिफरेंस है, क्या गवर्नमेंट गवर्नेंस का डिफरेंस है। हम लोग पूरा कॉन्स्टिट्यूशन जो है डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ की पॉइंट्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं और ये टॉपिक जो है Indian Polity and Governance के अंदर आता है। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, Joseph Robinette Biden junior ने डोनाल्ड ट्रंप को हरा करके फोर्टी सिक्स जो है यूएस प्रेसिडेंट बन चुके हैं और इनकी जो रनिंग मेट थी यानी कि जो वाइस प्रेसिडेंट के लिए इन्होंने नॉमिनेट किया था अपनी पार्टी से और अपने लिए अपने साथ, तो वो हैं कमला देवी हैरिस, जो बनी हैं वाइस प्रेसिडेंट यूएसए की, जो कि होंगी पहली वुमन, पहली इंडियन और पहली American African American vice president of the USA. और बिडन और हैरिस जो है सुनने में आ रहा है कि वो ऑफिस में स्वर्ण होंगे जनवरी 2021 में। देखिए, यूएस के अंदर होता है प्रेसिडेंशियल सिस्टम और इंडिया में होता है parliamentary system of government. US के प्रेसिडेंशियल सिस्टम अगर आप देखेंगे तो यूएस जो यूएस का जो प्रेसिडेंट होगा वो गवर्नमेंट का भी हेड होगा और स्टेट का भी हेड होगा। जो लॉ मेकिंग है वहाँ लेजिस्लेचर के थ्रू की जाती है, लेकिन उसको कांग्रेस कहते हैं, लेकिन जो प्रेसिडेंट के पास पावर होती है वीटो की किसी भी लॉ को लेकर के। उनके पास फिक्स टेन्योर है, अगर वो एक बार इलेक्ट हो जाते हैं तो वो आने वाले चार सालों के लिए प्रेसिडेंट बने रहेंगे, चाहे फिर उनकी पार्टी कांग्रेस में मेजोरिटी में रहे या न रहे। और प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट जो है वो चूजन चूज़ किए जाते हैं इलेक्ट्रॉल्स के द्वारा, जिसको इस प्रोसेस को कहा जाता है इलेक्ट्रॉल कॉलेज। और जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट को आप एक पार्टी सेलेक्ट करती है कि ये होंगे, और वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट जो है वो अपने लिए सेलेक्ट करता है कि वाइस प्रेसिडेंशियल रनिंग मेट कौन होगा, यानी कि यूएसए में दोनों प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के election साथ में होते हैं और पेयर में होते हैं, यानी कि दोनों साथ में एज अ टीम ही काम करते हैं और टीम एज अ टीम ही इलेक्ट करते हैं। कौन कौन जो है कंटेस्ट इलेक्ट के लिए जाते हैं और election में कंटेस्ट करते हैं। और ये आप ध्यान दीजिएगा कि दो प्रेसिडेंशियल और वाइस प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट एक टीम की तरह चलती है, यानी कि अगर किसी को कमला हैरिस को वोट करना है तो वो उसका वोट जो है Joe Biden को भी जाएगा, और जिसको Joe Biden को इलेक्ट करना है उसका वोट कमला कमला हैरिस को भी जाएगा। तो वो एज ए टीम वोट करते हैं, इंडिविजुअली नहीं करते हैं। और यूएस के प्रेसिडेंट को हटाने के लिए जो है वो रिमूव करना होता है, वो रिमूव हो सकते हैं कन्विक्शन ऑफ ट्रीजन या फिर ब्राइबरी यानी कि रिश्वत के थ्रू या किसी और बड़े क्राइम के थ्रू अगर वो पाए जाते हैं तो उनको हटाया जा सकता है। और वहीं हम आ जाते हैं अब अपने Indian parliamentary Indian presidential system में। यहाँ पे जो है फॉर्मल हेड जो है गवर्नमेंट के वो प्रेसिडेंट होते हैं, और प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो गवर्नमेंट को रन करता है, लेकिन फॉर्मल हेड कौन होते हैं स्टेट के? प्रेसिडेंट, जैसे कि वहाँ पे भी था, लेकिन गवर्नमेंट जो रन करते हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर करते हैं। कॉन्स्टि-, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने एग्जीक्यूटिव पावर जो है यूनियन की वो वेस्ट की गई है प्रेसिडेंट के अंदर, लेकिन देखिए प्रेसिडेंट इन पावर को इस्तेमाल करते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के थ्रू, उनकी मिनिस्टर्स की कैबिनेट को, पर हेड कौन करता है? प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो इलेक्ट होके आते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर के पास सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है अपनी पार्टी का मेजोरिटी का लोकसभा के अंदर, क्योंकि राज्यसभा तो डिसॉल्व नहीं की जा सकती, सिर्फ लोकसभा डिसॉल्व की जा सकती है। तो उनका पार्टी का मेजोरिटी होना लोकसभा में बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आपने देखा होगा 1990 के बाद में और 2000 के बीच में इंडिया में काफ़ी इंस्टेबिलिटी आई थी और कुछ थोड़े थोड़े टाइम के लिए ही पीएम बन रहे थे और गवर्नमेंट गिर जा रही थी। तो वहाँ पे ऐसा नहीं है, वहाँ पे एक बार अगर आप इलेक्ट होके आ जाते हैं तो आपकी पार्टी मेजोरिटी में रहे ना रहे, आपको चार साल दिए जाएंगे। अब प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्ट किए जाते हैं पाँच साल के लिए, वो भी इनडायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे सिटीजन वोट नहीं करेंगे, यहाँ पे जो इलेक्टेड एम एम पी और एम एल ए होते हैं वो वोट करते हैं प्रेसिडेंशियल election में इंडिया में। और इंडिया के प्रेसिडेंट को रिमूव करने का सिर्फ एक ही प्रोसेस है, यानी कि उन पे वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन का जब अगर आप उल्लंघन करते हैं तो, और इसको इम्पीचमेंट प्रोसीजर के थ्रू किया जाता है। लेकिन इस बात को ध्यान दीजिएगा कि यूएसए में वो किसी भी क्राइम को लेकर के और भी या फिर ट्रीजन या ब्राइबरी को लेकर भी कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में सिर्फ वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर ही किया जा सकता है। हमारे इंडिया में प्रेसिडेंट को रिमूव कर सकते हैं सिर्फ वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर, लेकिन वो कि कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन क्या है ये फ्रेज़, इसका मीनिंग जो है कॉन्स्टिट्यूशन ने नहीं बताया, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ने ये डिफाइन नहीं किया है कि वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। और impeachment procedure of constitution president कौन से आर्टिकल में है? Article 61 of the constitution. Article 61 बताता है impeachment procedure of the president of India. तो आई होप आपको वीडियो में कुछ जानने को मिला होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और daily current affairs के लिए हमारी website W W W dot planet G K dot in को विजिट कर सकते हैं।